हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। Fantasy talent hub YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों वीडियो में एक दिन का गैप हो गया, लेकिन ऐसा लग रहा है कि काफी दिनों से वीडियो नहीं बनाई है। लेकिन फाइनली दोस्तों आज एक बार फिर से आप लोगों के सामने हाजिर है डिंडीगुल ड्रैगन और Nellai Royal Kings के बीच होने वाले टीएनपीएल के सेकंड क्वालिफायर मैच की वीडियो के साथ में। और इंफॉर्मेशन उतनी ही जबरदस्त है जैसा कि हमेशा आपको देता हूं, जिससे आप लोग आसानी से, बहुत आसानी से विन कर सकें। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज के इस मैच के बारे में। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। और दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट जो है वो मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड कर देता हूं। टॉस के टाइम पे अगर हमारी फाइनल टीम में कोई चेंज होना है तो वो मैं आपको Telegram पे क्लियर कर देता हूं। इसके लिए आपको बस इतना सा करना है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, जो पहला लिंक है उस पर क्लिक करिएगा और हमारे साथ Telegram पे जुड़ जाइएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों वेन्यू के बारे में। मैच होगा Indian cement cricket ground Tirunelveli में। इस मैदान पर टोटल मैचेस खेले गए हैं तिरसठ। दोनों पारियों की अगर बात करें तो पहले बैटिंग करने वाली टीम ने इकतीस मैचेस को विन किया है, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने तीस मैचेस को विन किया है। तो कोई खास अंतर नहीं है, मतलब जो ज्यादा बेहतर क्रिकेट खेलेगा, जो ज्यादा बेहतर टीम होगी, उसके जीतने के चांसेस यहां पर होने वाले हैं। नॉर्मली यहां पर जो आपको स्कोर देखने मिलता है दोस्तों वो ये वाला होता है, डेढ़ सौ से लेकर एक सौ सत्तर के बीच का स्कोर आपको नॉर्मली देखने यहां पर मिल जाता है। अब लास्ट जो कुछ मैचेस इस मैदान पर खेले गए वहां क्या समरी रही, क्या कहानी रही, जरा देख लेते हैं। तो बीटी ने एक सौ छियालीस किया, एसएमपी ने एक सौ साठ किया, यहां पर हमें एक सौ साठ का स्कोर देखने मिला। यहां पे एक सौ पैंतीस चेस नहीं हो पाया। आ, दोस्तों ये चेस हो गया था डकवर्थ लुइस के नियम से, दोस्तों ये चेंज हुआ था नियम और ये एक सौ पैंतीस करके NRK ने इस मैच को विन कर लिया था। आईटीटी ने एक सौ छप्पन किया और यहाँ पे डिंडीगुल ने एक सौ तिरसठ कर लिया था। तो सेकंड बैटिंग करने वाली टीम लास्ट के तीन में से दो मैचेस को विन करके आई है। स्कोर करने वाला प्लेयर नंबर चार, यहाँ पे नंबर चार और यहाँ पे ओपनर। पहली पारी में उतनी कंसिस्टेंसी हमें देखने नहीं मिली। सेकंड इनिंग में नंबर तीन, ओपनर नंबर तीन। चूंकि पावर प्ले में विकेट है इसलिए ये स्कोर आप नंबर तीन तक देख रहे हैं। दोनों पारियों के अंदर आपको एक से लेकर दो विकेट तक पावर प्ले में देखने मिल जाएंगे। और रही बात फर्स्ट इनिंग की, तो यहां कोई कंसिस्टेंसी नहीं है, लेकिन सेकंड इनिंग के अंदर टॉप ऑर्डर का जो प्लेयर है, मतलब टॉप थ्री से आपको स्कोर मिल जाएगा। और दोस्तों इसके अलावा स्पिनर्स के दो विकेट, स्पिनर्स के चार विकेट, स्पिनर्स के दो विकेट। तो लास्ट के तीन मैचेस ये बताते हैं कि फास्ट बॉलर्स का डोमिनेशन आपको देखने मिलेगा। ये तीन चीजें याद रखिएगा जब आप कॉम्बिनेशन को तैयार कर रहे हो, खास तौर से ग्रैंड लीग के लिए। अब यहां पर हम बात करें इसके पहले के मैचेस की। इसके पहले के मैचेस में क्या हो रहा था कि स्पिनर्स को भरपूर विकेट मिल रहे थे। ये देखिए यहाँ पे ग्यारह, यहाँ आठ, यहाँ पे बारह विकेट और यहाँ पे चार विकेट। लेकिन सेकेंड इनिंग में स्कोर करने वाले प्लेयर में कोई भी चेंज नहीं आया। आप उसके पहले भी अगर देख रहे हैं तो जो टॉप ऑर्डर है उसने ही आपको स्कोर करके दे दिया। तो यहां पर आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि सेकंड इनिंग में जो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं वहां मिस नहीं करना है, उनको लेके जरूर चलेंगे। और पहली पारी में हालांकि उतनी कंसिस्टेंसी नहीं है तो पहली पारी में हम ये छोड़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड मैचेस की। तो दोस्तों यहां तक की चीजें अगर क्लियर है, ग्राउंड रिकॉर्ड अगर क्लियर हो गया तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना कि कैसा लगा है। तो दोस्तों यहां देखें तो दोनों टीमों ने खेले हैं पांच मैचेस। NRK ने लास्ट के दो मैचेस जीते हैं, डिंडीगुल ने तीन। NRK ने लास्ट मैच में एक सौ उनसठ किया था जिसमें अरुण कार्तिक के उनतालीस थे, एनएस हरीश का पैंतीस था, विमल कुमार साठ, शिवम सिंह पचास, सुबोध भाटी दो विकेट और एम मथिवनन ने भी दो विकेट निकाले। दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन में आपको शिवम सिंह और विमल कुमार ओपन करते हुए नजर आएंगे। विमल कुमार की एक चीज का ध्यान रखिएगा, ये इस टीम के सबसे अच्छे फील्डर, सबसे अच्छे फील्डर में काउंट होते हैं, तो इनको हमेशा कैचिंग पोजीशन पर फील्डिंग के लिए लगाया जाता है, तो ये आपको कैचिंग से भी कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स दे सकते हैं। इसके बाद बाबा इंद्रजीत विकेट कीपर है और आदित्य गणेश, हालांकि दोस्तों ये भी विकेट कीपर है लेकिन रेगुलर विकेट कीपिंग अभी बाबा इंद्रजीत कर रहे हैं। फिर भूपति कुमार है। तो यहां पर आपको मिलते हैं अरुण कार्तिक, एल सूर्यप्रकाश, निधीश राजगोपाल और अजितेश गोस्वामी। अजितेश गोस्वामी का बैटिंग डाउन कभी तीन आता है तो कभी चार नंबर पे। अब पावर प्ले के अंदर कौन गेंदबाजी कर रहा है, कितने ओवर की गेंदबाजी कर रहा है, देख लेते हैं। पी सरवनन स्टार्टिंग के दो ओवर करते हैं, सुबोध भाटी कभी कभार गेंदबाजी करते हैं, तो यहां पे फिफ्टी फिफ्टी है। फिर है दोस्तों औशिक श्रीनिवास, वरुण चक्रवर्ती, जी किशोर। तो अगर पावर प्ले में विकेट टेकिंग एबिलिटी वाले गेंदबाज की बात करते हैं तो वरुण चक्रवर्ती वो गेंदबाज हैं जो विकेट टेकिंग एबिलिटी रखते हैं। हालांकि पी सरवनन भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, लेकिन पिछले दो से तीन मैचेस में इन्हें विकेट नहीं मिल पा रहा है। फिर इसके बाद सुबोध भाटी, जी किशोर और वरुण चक्रवर्ती ये आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए मिल जाते हैं। अब यहां से अगर बात करते हैं NRK की, तो संदीप वॉरियर, सोनू यादव, एस एम प्रसाद और एम पोया मोजी। एम पोया मोजी तो दोस्तों ये आपको डेथ ओवर के अच्छे गेंदबाज हैं, लेकिन जो आर सोनू यादव हैं ये आपको पावर प्ले के अंदर गेंदबाजी करते हैं और अधिकतर मैचेस में इन्होंने पावर प्ले में विकेट भी मारा है। और डेथ ओवर में S M Prasad, R Sonu Yadav और एम पोया मोरी आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आते हैं। अब यहां से दोस्तों हम दोनों टीमों के रिकॉर्ड्स की चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं डिंडीगुल ड्रैगन के बारे में, और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही कमेंट करके बताना कैसा लगा। और जिन लोगों ने अभी तक Telegram को ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर ज्वाइन कर लेना। तो दोस्तों देखिए डिंडीगुल ड्रैगन के प्लेयर्स का इस मैदान पर रिकॉर्ड। भूपति ने एक मैच खेला, पांच रन का स्कोर किया। इंद्रजीत का पंद्रह का एवरेज है, एक बार पचास से ऊपर का स्कोर जिसमें तिरासी मारा था। और इसके बाद दोस्तों आदित्य गणेश आठ में उनतीस का एवरेज है, सुबोध भाटी एक में दस, शिवम सिंह दो में उनसठ और एस विमल कुमार का है दो में एक सौ चार रन और बावन का एवरेज है। ये दोनों खिलाड़ियों ने एक एक पचास इस मैदान पे मारा है रिसेंटली।
और रही बात गेंदबाजों की, तो चक्रवर्ती के पास में सात में आठ, सरवना कुमार के खाते में सात में आठ, एम मथीवनन तीन में चार, सुबोध भाटी दो में चार, औशिक श्रीनिवास पंद्रह में सत्रह और जी किशोर तीन पारी में चार विकेट इस मैदान पर पहले निकाल चुके हैं। अब जरा पूरे रिकॉर्ड की चर्चा करते हैं तो पहला नाम है शिवम सिंह का। पिछले दो मैचेस में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। NRK के सामने पहले एक पचास मारा है और टी ट्वेंटी क्रिकेट में चालीस का एवरेज है। वर्तमान स्थिति में स्मॉल लीग के कंफर्म प्लेयर है, क्योंकि इस सीजन में इस टीम के लिए सबसे अच्छा स्कोर इन्होंने किया है। तो स्मॉल लीग के लिए पहला प्लेयर है आपके पास में शिवम सिंह, जिनकी कोई भी कमजोरी अभी आपको देखने नहीं मिलती है। नंबर दो विमल कुमार। विमल कुमार जिन्होंने लास्ट मैच में इस टीम के सामने 50 मारा था, टी ट्वेंटी क्रिकेट में इनका 22 का एवरेज है। ये खिलाड़ी आपके लिए डिफरेंशियल पिक का काम करेगा। डिफरेंशियल कैसे कि जब इन्होंने स्कोर किया है तो थोड़े बड़े स्कोर किए हैं, यहाँ पे देखिएगा बासठ और बयालीस, और अदरवाइज अगर आप इनका स्कोर देखोगे तो जीरो मिलता है, छह चौदह एक, मतलब दो ही कंडीशन हमें समझ में आई है, या तो इन्होंने वन साइडेड हराया है, मतलब वन साइडेड फ्लॉप हुए हैं, या फिर वन साइडेड इन्होंने स्कोर किया है और टॉप परफॉर्मर में से एक रहे हैं। तो ऐसे में हुआ क्या है, आप या तो इन पे इस तरीके से रिस्क लेंगे कि चलेंगे तो कम से कम 40 से 50 बनाकर जाएंगे, अदरवाइज बिल्कुल 10 रन 15 रन का स्कोर मिलेगा जो आपको एक तरफा नीचे लेकर आ सकता है। तो अब ये आपको डिसाइड करना है कि क्या चाहते हो आप। अगर कोई दूसरा ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो तो बिल्कुल कंफर्म हो जाएंगे, लेकिन अगर ऑप्शंस हैं तो वहां पर आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। नंबर तीन पे है बाबा इंद्रजीत। बाबा इंद्रजीत 83 किया था और एक 78, और बाकी अगर आप इनकी पारियां देखोगे तो सेम विमल कुमार वाली कंडीशन है, हालांकि फिर भी ठीक ठाक है क्योंकि यहाँ पे 21 और यहाँ 22 किया था, और साथ में विकेट कीपिंग करते हैं, मतलब अगर 22 रन कर रहे हैं और दो कैच पकड़ लिए तो लगभग लगभग 40 के ऊपर पॉइंट्स दे जाते हैं और ड्रीम टीम में शामिल हो जाएंगे। तो ये जो खिलाड़ी है आपके लिए बढ़िया पिक है, आप इनको टीम में रख सकते हो। और 43 पारी में 31 का एवरेज इनका टी ट्वेंटी कैरियर में, और इस टीम के सामने 30 का एवरेज है जिसमें 34 का हाईएस्ट है। पहले बैटिंग करते हुए 250, सेकंड बैटिंग करते हुए 350, 40 के एवरेज के साथ में, और राइट आर्म मीडियम इन्हें चार बार आउट कर चुका है इस टूर्नामेंट के अंदर। नंबर चार भूपति कुमार। भूपति कुमार को दोस्तों प्रमोशन मिलता जरूर है, लेकिन बैटिंग में वो क्वालिटी नजर आई नहीं है, तो इस वजह से ये खिलाड़ी अभी अगर 50 भी मार देता पिछले मैच में तो भी मैं इनको टीम में रखने से पहले सोचता, क्योंकि लास्ट मैच में भी कुछ इनको दोस्तों लक का फेवर मिला था, कुछ कैचेस वगैरह इस तरीके से फील्ड पे नहीं गए कि जो ये आउट हो जाते, नहीं तो ये उतना बेहतर कर नहीं पाए। तो अभी के लिए भूपति कुमार मेरी टीम से बाहर। अभी आपके पास में एक प्लेयर बिल्कुल कंफर्म है, वो है शिवम सिंह, दूसरा इंद्रजीत और विमल कुमार। आप इन दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते, पिक करके चलिएगा। फिर दोस्तों आदित्य गणेश।
आदित्य गणेश ने दोस्तों यहां तक की जो इनकी पारी थी बहुत जबरदस्त थी, सिर्फ एक मैच में ही जीरो लगा, बाकी यहां not out, यहां not out, यहां पर भी, यहां पर भी, और बढ़िया बैटिंग की है। आदित्य गणेश आपके लिए एक अच्छा पिक है। अगर आप थोड़ा सा भी ये मान के चल रहे हैं कि नंबर चार या नंबर पांच तक बैटिंग आ जाएगी तो आदित्य गणेश को ड्रॉप नहीं करना है। यहां पर देखें NRK के सामने इनका 20 का एवरेज है और टी ट्वेंटी क्रिकेट में इनका 31 का एवरेज है। पहले बैटिंग करते हुए एक पचास है, सेकंड बैटिंग करते हुए दो पचास है। इनको दिक्कत जो है वो है राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी से। अगर हम सामने वाली टीम में देखें तो लक्ष्य जैन हमें मिलते हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी कर लेते हैं। फिर आते हैं दोस्तों नंबर छह सारथ कुमार पे। सारथ कुमार लास्ट में जब बैटिंग आई तो बढ़िया अच्छा स्कोर किया, चार पारी में इनका बत्तीस का एवरेज है, एक बार पचास से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। चूंकि इनका बैटिंग डाउन थोड़ा ज्यादा ही नीचे है, अगर अब आप बिल्कुल भी टॉप ऑर्डर को टीम में नहीं रखना चाह रहे हैं तब आप ये स्थिति में सारथ कुमार को टीम में रख सकते हो। लेकिन ऐसी कंडीशन कब बनेगी, ऐसी कंडीशन कब बनेगी कि भाई आपको टॉप ऑर्डर ना रखना पड़े, तो सामने वाली टीम से ऐसे खिलाड़ी जो जो पावर प्ले के अंदर विकेट निकाल सकते हैं, तो दोस्तों वो है एकमात्र आर सोनू यादव। आर सोनू यादव एक ऐसे प्लेयर हैं जिनसे हम ये उम्मीद कर सकते हैं, चूंकि दोस्तों उन्होंने भी सीजन में ऐसा कोई खास परफॉर्मेंस किया नहीं है, तो यहाँ पर कंडीशन यही बनेगी कि टॉप ऑर्डर से आपको स्कोर मिल जाएगा और इन तक बैटिंग आने के चांस थोड़े से कम ही रहेंगे। फिर है सुबोध भाटी। सुबोध भाटी बैटिंग कर लेते हैं बढ़िया, जो अटैकिंग हिटर है, बढ़िया अच्छे हिट कर लेते हैं। साथ में सबसे बड़ा बेनिफिट इन्हें मिलता है डेथ ओवर में गेंदबाजी करने का। डेथ ओवर में इनको मिल रहा है दो ओवर, मतलब ये डालते हैं एक तो अठारहवां और एक बीसवां ओवर, तो यहां पर तो विकेट आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर ये पहले गेंदबाजी कर रहे हैं, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो आठ पारी में अठारह विकेट है, तो आप इनके दो विकेट लगभग लगभग मान के चलिएगा, क्योंकि जो सामने टीम है उसके नीचे के जो बल्लेबाज हैं वो एवरेज बल्लेबाज हैं, तो इस स्थिति में इनके खाते में दो विकेट बन सकते हैं अगर ये पहले गेंदबाजी करें। लेकिन अगर आप एक बार रिस्क लेना चाहते हो कि मैं इसको छोड़ दूं, तो किस कंडीशन में रिस्क लोगे? रिस्क लोगे इस कंडीशन में कि ये सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करें, और अगर आप इनका सेकंड इनिंग का परफॉर्मेंस देखें गेंदबाजी का, तो यहां पर गेंदबाजी की थी और एक विकेट निकाला था। इसके अलावा सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करने का मौका मिला नहीं है इन्हें। इस वजह से दोस्तों अधिकतर लोगों की टीम में रहकर ये कैप्टन वाइस कैप्टन बन जाते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा अगर ये सेकंड इनिंग में गेंदबाजी कर रहे हैं तो हो सकता है कि उतने इफेक्टिव ना रहें। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ पे नंबर आठ औशिक श्रीनिवास पे, तीन पारी जीरो विकेट NRK के सामने। रिसेंट फॉर्म भी कोई खास नहीं, गेंदबाजी फिर भी ठीक करते हैं। चालीस पारी में सैंतीस विकेट हैं, पहले गेंदबाजी करते हुए तेरह तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए चौबीस विकेट है। फिर है दोस्तों वरुण चक्रवर्ती। वरुण चक्रवर्ती को मिस करना मुश्किल होगा आ, क्योंकि दोस्तों गेंदबाज बहुत ज़्यादा बेहतर है, हम भी जानते हैं, आप भी जब भी विकेट निकालेंगे तो बल्क में तीन से चार विकेट तक मार के दे सकते हैं, तो इस वजह से इस खिलाड़ी को छोड़ा नहीं जा सकता। इन्हें आप स्मॉल लीग और जीएल दोनों में कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हो। पहले गेंदबाजी करते हुए छब्बीस में सत्ताईस है, तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए चौदह में उन्नीस विकेट है। इसके बाद दोस्तों पी सरवनन कुमार, स्टार्टिंग की जो ये सॉरी माफ कीजिएगा लास्ट के जो तीन मैचेस हैं वो उतने बेहतर नहीं रहे। स्टार्ट देखेंगे तो दो विकेट से कम मार नहीं रहे थे, यहाँ पर विकेट उतना अच्छा मिला नहीं। अब सामने वाली टीम का अगर हमें और टॉप ऑर्डर देखें तो बढ़िया है, टॉप ऑर्डर सामने वाली टीम का बढ़िया है जो आसानी से विकेट फेंकेगा नहीं। तो इस सिचुएशन में ये खिलाड़ी आपके लिए ऑप्शनल पिक है। ऑप्शनल से मतलब समझ रहे हैं आप कि अगर कोई दूसरा ऐसा प्लेयर जिसको आप टीम में रखने में ज़्यादा ही सोच विचार आपको करना पड़ रहा है तो आप उस स्थिति में इनको रख सकते हो, क्योंकि ये फिर भी उस उस हिसाब के गेंदबाज हैं कि अगर विकेट निकालेंगे तो दो निकाल कर दे सकते हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए ज़्यादा इफेक्टिव है सेकंड इनिंग के कंपैरिजन में। फिर दोस्तों एम मथीवनन, तीन पारी दो विकेट इनके खाते में है और बीस पारी अट्ठारह विकेट इन्होंने यहाँ निकाले। और अभी हाल फिलहाल की स्थिति में इनकी जगह बन नहीं पा रही है। चौदह पारी ग्यारह विकेट, छह पारी सात विकेट आपको यहाँ पर देखने मिल जाते हैं। अब इसके बाद अंतिम नाम है जी किशोर का। जब से जी किशोर को खिलाया गया है तब से पी सरवनन कुमार को डेथ ओवर में ज्यादा गेंदबाजी नहीं मिली है। अगर जी किशोर को ना खिलाया जाए तो पी सरवनन कुमार को डेथ ओवर में गेंदबाजी करने का मौका मिल सकता है। और बता दूं कि दोस्तों ये अच्छे खासे वेरिएशन का इस्तेमाल करते हैं। अगर सामने वाली टीम वेरिएशन को नहीं पढ़ पाई तो कोई बड़ी बात नहीं है कि आपको ये तीन से चार विकेट तक निकाल कर दे जाए। अभी जो रिकॉर्ड है इनका आठ पारी में नौ विकेट इनके खाते में दर्ज है। फिर आता है दोस्तों यहाँ से नाम। अब हम बात कर लेते हैं NRK के बारे में। तो सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर हुए होंगे आपके डिंडीगुल को लेकर। तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिएगा। अब दोस्तों जरा देखिए, अरुण कार्तिक चौदह में चालीस का एवरेज, फिर है एल सूर्यप्रकाश तेरह में चौबीस का एवरेज और तीन बार पचास। तो इन दोनों का रिकॉर्ड इस मैदान पर जबरदस्त है। फिर है दोस्तों यहाँ पे आर सोनू यादव आठ में एक सौ आठ, नीतीश राजगोपाल सात में एक सौ चौंतीस और अजितेश गुरुस्वामी चार में एक सौ सैंतीस रन। गेंदबाजी में आर सोनू यादव के पास में दस विकेट भी हैं, एम पोया मोरी के पास में आठ विकेट हैं, एस एम प्रसाद के पास में है इक्कीस विकेट और संदीप वॉरियर चार में तीन, लक्ष्य जैन का खाता नहीं खुला। इसके अलावा एन एस हरीश ने आठ पारी में छह विकेट इस मैदान पर दर्ज किए हैं। अब जरा देखिए पहला नाम क्या है दोस्तों, अरुण कार्तिक का। अरुण कार्तिक लास्ट के दो मैचेस में फ्लॉप, उससे पहले उनतालीस, उससे पहले शतक था। और डिंडीगुल के सामने एवरेज है चौंतीस का और पिछले अगर दो सालों की बात करें तो एवरेज बत्तीस का है। ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं। पहले बैटिंग करते हुए इन्होंने इनका जो एवरेज है वो बीस का है। सेकंड बैटिंग करते हुए ज़्यादा बढ़िया प्लेयर है, तो अगर ये सेकंड बैटिंग कर रहे हैं तो फिर इन्हें गलती से भी ड्रॉप नहीं करना है। पहले बैटिंग करते हुए हम एक बार रिस्क उठा सकते हैं। नंबर दो एल सूर्यप्रकाश, डिंडीगुल के सामने अट्ठारह का एवरेज है और पिछले अगर दो से तीन सालों की बात करें तो बीस का एवरेज मिलता है। अब अगर पावर प्ले में दोस्तों ये बैटिंग करने आ रहे हैं और वहीं पर इनको कौन मिलेगा, वरुण चक्रवर्ती, जो कि इनकी परेशानी भी है। लेग ब्रेक गेंदबाजी के सामने इन्हें समस्या है, तो वरुण चक्रवर्ती जो हैं वो इनको बकायदा खा सकते हैं। चूंकि आप देख भी रहे हैं कि पावर प्ले के अंदर गेंदबाजी करते हुए उन्होंने अधिकतर मैचेस में विकेट निकाले हैं। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ पे नंबर तीन नीतीश राजगोपाल, लास्ट के दो मैचेस में बढ़िया बैटिंग की है इन्होंने। चार पारी में इकतालीस का एवरेज इस टीम के सामने एक पचास है और पिछले चार सालों के अंदर पच्चीस पारी में तैंतीस का एवरेज है।
सेकंड बैटिंग करते हुए तीन बार पचास से ऊपर का स्कोर ये कर चुके हैं। Right arm medium, leg break दोनों ने एक एक बार आउट किया है, हालांकि इनकी कोई कमजोरी हमें देखने नहीं मिलती है। राजगोपाल मतलब आपके लिए कंफर्म जैसे प्लेयर आप मान के चलिएगा। फिर दोस्तों अजितेश गुरुस्वामी, ये खिलाड़ी चाहे जीरो पर आउट हो जाए लेकिन इनका जो परफॉर्मेंस है बहुत तगड़ा है। छप्पन पचास का स्कोर हम देख चुके हैं, उससे पहले भी एक शतक इन्होंने लगाया और पिछले चार सालों के अंदर तेरह पारी में पचपन का एवरेज है, दो बार पचास से ऊपर का स्कोर है। दोनों पारियों में एक एक पचास और एक शतक लगा चुके हैं। ये खिलाड़ी चाहे टीम पहले बैटिंग कर रही हो चाहे सेकंड बैटिंग कर रही हो, कंफर्म है आप लोगों के लिए। फिर है नंबर पांच ऋतिक ईश्वरन, एवरेज प्लेयर, 29 का स्कोर किया, डिंडीगुल के सामने 18 का एवरेज है, नॉर्मल में 17 का एवरेज है। राइट आर्म मीडियम के सामने एवरेज 17, परेशान करते हैं। राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने एवरेज 9 का है, ये परेशान करते हैं। तो पी सरवनन कुमार, सुबोध भाटी, जी किशोर और लक्ष्य जैन आपको मिलते हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। फिर है दोस्तों आर सोनू यादव। आर सोनू यादव की बल्लेबाजी तो भूल जाओ, बल्लेबाजी तो दोस्तों ऐसा है कि अगर ज़्यादा ही दिन अच्छा हुआ तो आपको स्कोर कर देंगे। अब डिपेंड रहना है हमें इनकी गेंदबाजी पे, तो बत्तीस पारी छत्तीस विकेट यहाँ है, सात पारी पांच विकेट निकाले हैं डिंडीगुल के सामने और पहले गेंदबाजी करते हैं तो ही ज़्यादा इफेक्टिव है कंपेयर टू सेकेंड इनिंग। तो अगर कप्तान बनाना है तो जब ये पहले गेंदबाजी कर रहे हैं तो बनाने का फायदा होगा। फिर इसके बाद अगला जो नाम है दोस्तों वो है पी सु, पी सुंदरन, सुगंधिरन है जी, लिख देना यहाँ पे सुगंधिरन है। दो पारी ग्यारह नॉट आउट, बैटिंग डाउन नीचे है, आपको यहाँ पर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। राइट आर्म मीडियम ऑर्थोडॉक्स दोनों इन्हें परेशान करता है, तो अभी के लिए आप इन्हें छोड़ के चलिएगा। फिर है दोस्तों एन एस हरीश, एवरेज गेंदबाज हैं, पहले गेंदबाजी करते हुए निकाले ग्यारह विकेट, सेकंड गेंदबाजी करते हुए नौ विकेट हैं और डिंडीगुल के सामने पांच विकेट इनके खाते में दर्ज हैं। फिर है दोस्तों एम पोया मोरी। एम पोया मोरी ने जब भी गेंदबाजी की है पहली पारी के अंदर तो कम से कम दो विकेट मारे हैं। यहाँ पे देखिए दो विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, ये एक जीरो लगा यहाँ, एक जीरो यहाँ लगा। बाकी अधिकतर मैचेस में कैप्टन वाइस कैप्टनसी वाला काम करके दिया इस बंदे ने, तो इसे हम बना सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन, लेकिन कब, जब ये पहले गेंदबाजी कर रहा हो तो। फिर है दोस्तों यहाँ से नंबर नौ दस लक्ष्य जैन, पिछले तीन मैचेस में फ्लॉप रहे, हालांकि आपको यहाँ पर जो एक दो लेफ्ट हैंड बैटर्स मिलेंगे उसके चलते इनका इस्तेमाल आपको पावर प्ले या फिर पावर प्ले की जस्ट बाद देखने मिलेगा। डिंडीगुल के सामने खाता नहीं खुला और वैसे आठ पारी में छह विकेट हैं। और इसके बाद दोस्तों एस मोहन प्रसाद हैं जिन्होंने लास्ट के तीनों मैचेस में एक एक विकेट निकाला है। इस टीम के सामने छह विकेट है और वैसे इनके पास में पच्चीस विकेट दर्ज हैं, दोनों पारियों में बारह और तेरह विकेट है। अंतिम नाम है दोस्तों संदीप वॉरियर का, तीस पारी तेईस विकेट, आईपीएल के धमाकेदार तड़ाकेदार फील्डर प्लेयर, फील्डर नहीं प्लेयर, नहीं तो वैसे तो बॉल बॉय है एक तरह से देखा जाए तो, लेकिन पानी पिलाने वाले अभी की स्थिति में, लेकिन यहाँ खेल रहे हैं। और गेंदबाजी देखिए इक्कीस में पंद्रह है। जीएल इन्हें जिताना चाहिए था इस पूरे सीजन में एक मैच में तो कम से कम, जो कि इन्होंने अभी तक नहीं किया है, तो मे बी पॉसिबल आप जीएल में एक टीम में इन्हें कैप्टन बना दीजिएगा। बाकी वैसे आवश्यकता तो नहीं है लेकिन फिर भी बनाइएगा। आप यहाँ पे Captain vice captain M Poiyamori, Subodh Bhati, Ajitesh Guruswamy, ये तीन सबसे बेटर चॉइसेस हैं। जीएल के लिए जाओगे शुभम भाटी, सोनू यादव और वरुण चक्रवर्ती आपको मिलते हैं। और जो टीम कॉम्बिनेशन है हमारा वहां पे जी अजितेश को कप्तान किया है अरुण कार्तिक और आदित्य गणेश के साथ में, Vimal Kumar, Sandeep, Shubham Singh, N S Rajagopal, Sonu Yadav, P S Kumaran, Subodh Bhati और वरुण चक्रवर्ती के साथ में एम पोयामोरी हमारी टीम में जगह बना रहे हैं। अब अगर टीम में मेरी कोई बदलाव मैं करूंगा तो वो मैं आपको Telegram पे दे दूंगा, तो अगर Telegram पर हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर ज्वाइन कर लो। मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।